तो आपने कई बार सोचा होगा कि हम पेड़ लगाएं, पर पेड़ कौन सा लगाएं, कौन सा पेड़ हमारी किस्मत से जुड़ा हुआ है, किस पेड़ के लगाने के बाद हमारे जीवन में जैसे जैसे वो पेड़ बढ़ेगा वैसे वैसे हमारी किस्मत बढ़ती जाएगी, हमारी किस्मतों में आ रही खराबियां दूर होती जाएंगी, हमारे जीवन में आ रही परेशानियां दूर होती जाएंगी। हमें प्रकृति के साथ जुड़ना होगा क्योंकि हम भी प्रकृति का हिस्सा हैं। अगर हम प्रकृति को बढ़ाएंगे तो हमारे जीवन में भी बढ़ोतरियाँ और उन्नतियाँ होंगी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं subhash sharma आज आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह का पेड़ आपको लगाना सबसे ज़्यादा भाग्यशाली फ़ायदे देने वाला है, आपके जीवन में किस्मत को चमकाने वाला काम करेगा। हम पेड़ तो लगाते हैं, कई बार हम ये सोचते हैं कि हम वृक्षारोपण जो भी हमारे गली मोहल्ले में होता है, हमारे राज्य में होता है, कहीं पर भी होता है, क्या हम वृक्षारोपण जो होता है उसमें हम अपने आप को इन्वॉल्व करें जिससे कि हम भी पौधा लगा सकें। पौधा लगाना, बहुत सारे अवसर आते हैं जिस समय पे पौधा लगाने का काम चलता है। आप बिना अवसरों के भी आप ये पौधे लगा सकते हैं और आप अपनी कुंडली के अनुसार या अपनी आ रही परेशानियों के अनुसार ये काम कर सकते हैं। मान लीजिए सबसे पहले परेशानी है कि औलाद की दिक्कतें, औलाद जिसकी परेशान होती है, औलाद जिसकी परेशानियां देती है, या औलाद नहीं हो रही है, या फिर आपको कहीं पर भी विदेश संबंधी फ़ायदे नहीं मिल रहे हैं, तब इस केस में आपको आंवले का पौधा लगाना है। जी हाँ, आंवले का पौधा, आंवले का पौधा लगाना है आपको धर्म स्थान में, ऐसा धर्म स्थान जहाँ के आंगन में या फिर उनके लॉन में आप एक आंवले का पौधा लगा दें। सिर्फ पौधा लगाने भर से ही उपाय नहीं हो जाएगा, उसका ध्यान भी रखना है। आप इस तरह से लगाएं कि वो पौधा बढ़ता रहे। केतु, क्योंकि आंवले का पौधा केतु से संबंध रखता है और केतु को धर्म स्थान पहुंचा के हम शुभ करते हैं। केतु की आ रही जीवन में खराबियां ऐसे दूर होती हैं। जब भी बृहस्पति खाना नंबर आठ में होता है, जिसके भी आठ नंबर में बृहस्पति है, तो ऐसे केस में आपको नीम का पेड़ या फिर पीपल का पेड़ कहीं उजाड़ या शमशान में लगाना है, क्योंकि बृहस्पति खाना नंबर आठ का बहुत जीवन में परेशानियां देता है। इंसान उठता है, गिरता है, उठता है, गिरता है, जीवन इसी में ही निकल जाता है। बेमतलब के लांछन, झूठे आरोप, financial problem, health problem, overall कहीं ना कहीं दिक्कतें रहती हैं। इंसान अंदर ही अंदर कुड़ता सा रहता है, इंसान के जीवन में खुशियां कम आती हैं। अब इसके बाद बात आती है आम के पेड़ की। जी हाँ, मैं आज आपके सामने आम का पेड़ आपको दिखा रहा हूँ। मैं जहाँ खड़ा हुआ हूँ यहाँ पे बहुत सारे पेड़ हैं, आपको बताने के लिए बहुत कुछ है, पर मैं चाहता हूँ कि एक ही वीडियो में सब कुछ आपको बता दूँ कि जितना कुछ हो सके कि आपके पेड़ से संबंधित जो उपाय हैं, पेड़ से संबंधित जो जानकारियाँ हैं वो आपकी हो जाएं। अब आम का पेड़, आम का पेड़ किसको लगाना उसकी किस्मत को चमका देता है। जिसकी भी कुंडली में मंगल खाना नंबर पाँच का यानी कि फिफ्थ हाउस का मंगल है, तो समझ लीजिए ऐसा व्यक्ति आम का पेड़ चाहे वो कहीं भी लगाए, अगर कहीं स्कूल में लगा दे तो समझ लो उसके वारे न्यारे हो गए। कहीं स्कूल ढूंढिए, सरकारी परिसर ऐसा स्कूल ढूंढिए जहाँ पर लगा दो, और स्कूल भी हो तो लड़कों का, यानी कि बॉयज़ स्कूल, कोएड नहीं। कोएड एक लास्ट ऑप्शन है, यानी कि जहाँ पर लड़के और लड़कियाँ एक साथ पढ़ते हैं वहाँ भी लगा सकते हो, या फिर कहीं धर्म स्थान, मंदिर वगैरह के एरिया में लगा सकते हो। वृक्षारोपण कहीं हो रहा है तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि वहाँ शमशान ना हो और कोई ऐसी ज़मीन ना हो जो हमेशा उजाड़ पड़ी हो। आपको भरी आबादी के एरिया में आम का पेड़ लगाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और जिसकी भी कुंडली में चंद्र खाना नंबर पाँच का है, यानी कि फिफ्थ हाउस का चंद्रमा, अब ऐसा व्यक्ति अगर आम का पेड़ लगा दे तो समझो उसकी किस्मत में चार चांद लग जाते हैं। इंसान जो परेशानियों से जूझ रहा था उसकी परेशानियां पेड़ के बढ़ने के साथ साथ उसकी परेशानियां घटती हैं। यानी कि जैसे जैसे पेड़ बड़ा होगा, अगर ये परेशानियां हैं, ये पेड़ है, तो जैसे जैसे पेड़ बड़ा होगा वैसे वैसे व्यक्ति की परेशानियां घटती रहती हैं और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। क्योंकि खाना नंबर पाँच यानी कि फिफ्थ हाउस के चंद्रमा के लिए ये कहा गया है कि आम के फूल की बौर, यानी कि जो फूल आते हैं आम आने से पहले, वो अगर आप शिवलिंग पे चढ़ाते रहें वर्ष में दूध के साथ, तो समझ लीजिए आप पर भोलेनाथ की कृपा बनी रहेगी। और वैसे भी आप पेड़ लगा के प्रकृति के नियमों के साथ जुड़ रहे हैं, प्रकृति के साथ जुड़ रहे हैं, तो आपको हंड्रेड परसेंट रिलीफ मिलेगा। देखिए, आप सिंपल सा एक लॉजिक समझ लीजिए, नो एक्शन नो रिएक्शन, मतलब अगर आप कोई काम ही नहीं करोगे तो कोई फ़ायदा ही नहीं होगा। आपने पेड़ लगाया, पेड़ लगाया और उस पेड़ का फ़ायदा आपको मिलेगा, इस बात की श्योरिटी है, ये गारंटी है, क्योंकि आप नियम का और जो प्रकृति के नियम हैं उनका हिस्सा बन गए हो, तो परेशानियां तो नेचुरली घटेंगी। आप सड़क पे जा रहे हो, कहीं गर्मी लग रही है, आप पेड़ ढूंढते हो कि किसी पेड़ की छाँव में नीचे बैठकर आप थोड़ा आराम कर लें। ऐसा पेड़ लगाया हुआ जो लोगों को आराम दे सके सड़क किनारे, तो समझ लीजिए वो भी आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देगा। सड़क किनारे अगर पेड़ लगाने हैं आपको तो नीम के पेड़ लगाइए। जो लोग लगाना चाहते हैं वृक्षारोपण के कहीं पर भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो नीम के पेड़ लगाओ। नीम के पेड़ लगाने से आपकी कुंडली से मंगल बुध के प्रभाव खत्म होंगे। मंगल कहीं पर भी बुध के साथ है, चौथे खाने में, आठवें खाने में है, राहु के साथ है, केतु खाना नंबर तीन है या केतु खाना नंबर आठ है, बुध खाना नंबर तीन है या बुध खाना नंबर आठ में है, या कहीं पर भी मंगल चंद्र की सपोर्ट नहीं पा रहा है, बृहस्पति की नहीं पा रहा है, या फिर आपके सूर्य की नहीं पा रहा है, तो इस केस में मंगल नेगेटिव हो जाता है। मंगल नेगेटिव हुआ तो आपके परिवार की परेशानियां बढ़ जाती हैं, एक्सीडेंट, बीमारियां कहीं ना कहीं जीवन में खुशी के मौके ही नहीं आते हैं। तो सिंपल सा तरीका है, नीम का पेड़ आप सड़क किनारे लगा दीजिए, आंख बंद करके जो भी दिन मिले लगा दीजिए, क्योंकि इसमें दिन नहीं सोचना। जो लोग दिन सोच के लगाना चाहते हैं मंगलवार, सोमवार या गुरुवार के दिन लगा सकते हैं। तो जो लोग भी परेशान हो रहे हैं अपनी बहुत सारी दिक्कतों से। सिंपल सा आपको अपनी, अगर इंसान कोई लगाना ही चाहता है तो आम का पेड़ लगाएं, नीम का पेड़ लगाएं और आंवले का पेड़ लगाएं। ये तीन पेड़ तो आपके सबके लिए ज़रूरी हैं जो आपकी परेशानियों से आपको बचा लेंगे। अब बात करते हैं जिनकी भी औलाद दिक्कतें देती है, औलाद संबंधी प्रॉब्लम है, चाहे वो केतु खाना नंबर आठ की हो, चाहे वो बृहस्पति खाना नंबर आठ की हो, ऐसे केस में आपको पीपल का पेड़ लगाना है। पीपल का पेड़ शमशान या फिर जंगलात के एरिया में लगाने के लिए कहा गया है। जब भी आपको औलाद की दिक्कतें आ रही हो, औलाद के काम नहीं बन रहे, औलाद परेशानी में, आपको लड़का संतान नहीं हो रही है, घर में बच्चियां ज़्यादा होती जा रही हैं, आपको कोई वारिस चाहिए, किसी भी तरीके से बच्चा कहीं परेशान है, बच्चा पढ़ लिख नहीं पा रहा, बच्चे की सेहत को दिक्कतें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं बृहस्पति के और केतु के खाना नंबर आठ के लिए। ऐसे केस में आपको पीपल का पेड़ लगाना है। पीपल का पेड़ कहाँ लगाना है वो आप कहीं पर देखिए, उजाड़ का स्थान या फिर शमशान का एरिया, वहाँ पर आपको ये लगाना है। देखिए ये सब चीज़ें इसलिए कही जाती हैं, मान लीजिए बृहस्पति खाना नंबर आठ में है, लॉजिक के तौर पे आपको बताता हूँ कि हमें पीपल का ही पेड़ क्यों लगाने के लिए कहा गया। बृहस्पति एट्थ हाउस यानी कि खाना नंबर आठ का है, तब इस केस में हमें उस स्थान पे बृहस्पति को हटा के उसकी जगह उसकी बलि के रूप में हमें पौधा लगाना है, यानी कि पौधा अपनी जो जैसे कहते हैं कि बलि देकर बृहस्पति को बचाता है, तो इसीलिए हमें वहाँ पर पौधा लगाना होता है। और पौधा, पेड़ पौधा ये सब कुछ लगाना हमारे लिए ज़रूरी है। हम शहरीकरण में आ गए हैं। आज के टाइम में अगर देखा जाए तो बहुत ही गिने चुने लोग सिर्फ पेड़ पौधे लगाते हैं, बाकी लोग नहीं लगाते हैं। हम जब प्रकृति के बारे में सोचेंगे ही नहीं तो नेचर हमारे बारे में कैसे सोचेगी। थोड़ा इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा। बाकी आप इस तरह से पेड़ लगाना शुरू करिए। आंख बंद करके आप तीन पेड़ तो लगा ही सकते हैं, आम का, नीम का और साथ ही साथ आंवला। तो इन पौधों को लगाइए और परेशानियों से बचिए। बाकी और जानकारी के साथ फिर आपको नई वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।